Hello and welcome to Aspire Adda. प्यारे बच्चों, जैसे हमने पिछले लेक्चर्स में software शुरू किया था और software में हमने ये पढ़ा सिस्टम software क्या होता है, एप्लीकेशन software क्या होता है और यूटिलिटीज़ क्या होता है। उसी में हमने सिस्टम software में ऑपरेटिंग सिस्टम और उसका, उसके टाइप पढ़ दिए। लैंग्वेज ट्रांसलेटर अभी नहीं पढ़ा। जब हम लैंग्वेजेस पढ़ेंगे कंप्यूटर की सारी लैंग्वेजेस, सी लैंग्वेज क्या होती है, सी प्लस प्लस क्या होती है, जितनी लैंग्वेजेस हैं वो सारी पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे लैंग्वेज ट्रांसलेटर क्या होता है। और हमने एप्लीकेशन software पढ़ा। एप्लीकेशन software में हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पढ़ दिया, उसकी शॉर्टकट कीज पढ़ दी। बहुत बच्चे बोल रहे थे सर कीज याद करनी बहुत मुश्किल है, उनके लिए भी बेहतरीन तरीका हम लाएंगे। आज तक बैंकिंग में जितने भी सवाल आए हैं, कम से कम 2000 एमसीक्यू की लिस्ट बनाई है हमने, वो पढ़ाएंगे तो उससे और आपको क्लियर हो जाएगा। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हमने पूरा पढ़ दिया है। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो पहले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का लेक्चर देखिए। अब हम पढ़ेंगे एमएस एक्सेल, फिर पढ़ेंगे एमएस पावर पॉइंट। तो चलिए शुरू करते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की बात। सबसे पहले देखिए, हर चीज सीखने का एक सीक्वेंस होता है, ऐसे ही नहीं बीच में से टॉपिक उठाया और पढ़ने शुरू हो गए। अगर आपका पहला लेक्चर है तो पहले कंप्यूटर के शुरू वाला लेक्चर देखिए, पहला, दूसरा, तीसरा, फिर यहां पहुंचिए। हमारी प्लेलिस्ट में हमने वो सब कुछ सीक्वेंस में कर दिया है। अगर आपको याद है तो मैंने आपको बताया था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो होता है ये कैसा software है, this is word processing software. ये लद्दाख के टीचर के पेपर में आ चुका है, बहुत बार बैंकिंग में भी आया है। Which of the following is word processing software. तो जब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक वर्ड प्रोसेसिंग software है, यानी कि उसमें हम लिखते हैं, ये मतलब होता है वर्ड प्रोसेसिंग का, यानी कि वर्ड्स के साथ खेलते हैं, लफ्जों का खेल है, किताब बनाते हैं हम उसमें। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल क्या होता है, तो एक्सेल के बारे में सुनिए। ऐसे वर्टिकल लाइंस होती हैं और इनके बीच ये जो जगह होती है इसको बोलते हैं कॉलम। ये कॉलम फर्स्ट है, कॉलम, ये सारे इसको बोलते हैं कॉलम। और ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइनें होती हैं, इनको बोलते हैं, इनको बोलते हैं रोज। ये जो लाइनें मैं हॉरिजॉन्टल बना रहा हूं इनको बोलते हैं रोज। तो वर्टिकल कॉलम और हॉरिजॉन्टल ये रोज के इस एरिए को बोलते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो पेपर में आता है एक्सेल कैसा software है, this is spreadsheet software. देखो ये वर्टिकल कॉलम और रोज को, ये जो है ये वाला एरिया, इसको स्प्रेडशीट बोलते हैं। तो पहला सवाल, this is spreadsheet software, यानी कि हम डब्बू में चीजें लिखते हैं, ऐसे डब्बे बनते हैं वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइंस के बीच, उनको बोलते हैं, इसको ऐसे एरिया को बोलते हैं स्प्रेडशीट। तो एक्सेल कैसा software है? This is spreadsheet software. ठीक है, अब आगे नोट बनाइएगा मेरे साथ। पहला एक्सेल लिखो, एक्सेल के बाद पहला पॉइंट लिखिए this is spreadsheet software. Use कहां होता है? This is used for organising, analysing and storage of data in tabular form. Tabular का मतलब होता है टेबल की शक्ल में हम डेटा को कॉपी करते हैं। अगर आपको समझ नहीं आया तो चलिए अपनी देसी लैंग्वेज में चलते हैं, देसी एग्जांपल लेते हैं। याद करो वो लम्हा जब छोटी क्लासों में आपको फीस कार्ड दिया जाता था और फीस कार्ड के यहाँ लिखा होता था जनवरी, फरवरी, मार्च, ऐसे महीने, और यहाँ डब्बे डब्बे बने होते थे। बोलते थे जनवरी की फी दे दी, मार्च की फी दे दी, दिसंबर की फी दे दी या नहीं दी। याद आ रहा? उल्टी साइड क्या लिखा होता था? अंग्रेजी में कुछ लिखे होते थे एडवाइजर्स, सुबह पांच बजे उठना है, पॉलिश करना है शूज को डेली, और यूनिफॉर्म धो के आनी है, कटिंग करवानी है। याद है ना आपको छोटी क्लासों का फीस कार्ड? चलो आप तो बड़े बच्चे एडवांस हो गए हैं, शायद नहीं पता हो, बट जो पुराने दौर का, जैसे मैं हूं पुराने दौर का, तो मुझे पता है। चलिए आगे चलते हैं। तो <clears throat> एक्सेल स्प्रेडशीट software है, इन इन कामों के लिए यूज होता है। अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मैंने बताया था एमएस वर्ड के अलावा नोटपैड है, वर्ड आर्ट है, ढेर सारे software हैं जो कि वर्ड प्रोसेसिंग हैं। तो क्या एक्सेल के अलावा कोई software है? ऐसा सवाल आ सकता है कि एक्सेल को छोड़ के इनमें से कौन सा स्प्रेडशीट software है। तो स्प्रेडशीट software कौन कौन से हैं? एक तो एक्सेल, उसके अलावा लोटस वन टू थ्री और क्वाट्रो प्रो और एक्सेल, ये भी स्प्रेडशीट software हैं। आगे चलते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में क्या होता है? Single file is called workbook. देखिए हमने <clears throat> एमएस वर्ड में कोई फाइल बनाई और एमएस एक्सेल में बनाई। एमएस वर्ड में जो हम फाइल बनाते हैं उसका नाम होता है बुक वन। क्या नाम होता है? बुक वन। और यहां पे जो फाइल होती है सिंगल फाइल, उसको वर्कबुक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वर्कबुक। अब एक वर्कबुक के अंदर ढेर सारी वर्कशीट्स होती हैं। जैसे वर्कशीट में आपको बताता हूं, देखिए ये ऐसे लाइनें हैं वर्टिकल्स और ये लाइनें हैं हॉरिजॉन्टल।
इस पूरे को बोलते हैं वर्कशीट, और ये जो software है उसको बोलते हैं एक्सेल बोलते हैं। तो चलें आगे। <clears throat> देखिए ग्रिड ऑफ सेल। अच्छा सेल क्या होता है, देखो पहले मैं एक बार समझा लेता हूं। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल रोज, हॉरिजॉन्टल मतलब ऐसे वाली लाइनें, लंबी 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 लटाई हुई लाइनें, इनको हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। वर्टिकल क्या होती हैं, ऐसे खड़ी लाइनें, इनको, अ, वर्टिकल कॉलम्स बोलते हैं। इनके बीच ये देखिए ये डब्बा, इसको सेल बोलते हैं। इस डब्बे को क्या बोलते हैं, सेल। पेपर में आता intersection of rows and column is known as cell. Rows और कॉलम के इंटरसेक्शन को क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं। चलें आगे ज्ञान की बातें करते हैं प्यारे बच्चों। अब इतना ज्ञान बरसेगा, इतना ज्ञान बरसेगा थोड़े दिनों के बाद कि साइंस सब्जेक्ट की धज्जियां उड़ाने वाले हैं हम। कंप्यूटर के एमसीक्यू करेंगे, ऐसे मजा आ जाएगा आपको, स्वाद आ जाएगा। आप बोलोगे वाह मास्टर जी क्या मजा आ गया है। इस बार Account Assistant तो दूर, हमारी मंजिल अब और आगे जा रही है। Account Assistant में हम रुकने वाले नहीं हैं। चलते आगे अगला सफर शुरू करते हैं। देखिए ये मैंने आपको सब बता दिया, intersection of rows and column is called, उस ग्रिड होता है जो, उसको क्या बोलते हैं, उसको सेल बोलते हैं, और उसकी नंबरिंग होती है ए वन ए टू, ऐसी नंबरिंग होती है। अब सुनिए, अच्छा एमएस एक्सेल यूज किस लिए होता है? मंथली बजट बनता है स्टेट का, कंट्रीज का, यूटीज का, कोई छोटी ऑर्गेनाइजेशन है उसका, अकाउंटिंग पर्पस के लिए। अभी आप अकाउंट में जॉब लगने वाली है आपकी, तो आप दफ्तर में जाएंगे, आपके सामने चाय आ रही होगी और बोलेंगे मैडम जी या मास्टर जी चलिए ये डेटा अकाउंट लेजर में ऐड कीजिए। तो आप बोलोगे वाह मास्टर ने बताया था एक्सेल में डेटा ऐड करते हैं। फिर जब महीने की 31 तारीख होगी, रात के 12 बजे आपको मैसेज आएगा, your account has been credited by 30,000 rupees. अब जब अकाउंट क्रेडिट होगा तो पहला सवाल आपके मन में क्या आएगा? ASPIRE ADDA के मास्टर के खाते में डालते हैं पैसे। चलो वहां आप पैसे कहाँ डालोगे, हमसे लोगे। चलिए, और इसमें बैलेंस शीट बनती है बिजनेस के लिए। यहां तक हो गया। इसको पॉइंट्स में लिखिएगा जो बातें मैंने बोली हैं, जरा भी कहीं डाउट है तो नीचे कमेंट कीजिएगा। ASPIRE ADDA का नंबर हमने दिया है तो अड्डा के दफ्तर में कॉल कीजिएगा, उसी वक्त फैकल्टी से बात होकर आपकी हेल्प की जाएगी। आगे चलते हैं। याद करो वो लम्हा, सुनहरी लम्हा, कौन सा? वो वाला नहीं जब लॉकडाउन खुलता था तो बागी बहु जाते थे, वो नहीं, मैं कुछ और बात कर रहा हूं। जब हम एमएस वर्ड पढ़ा था हमने, तो मैंने आपको बताया था एमएस वर्ड को स्टार्ट करने के दो तरीके हैं। अगर याद आ रहा है ठीक, नहीं आ रहा दिमाग पे जोर डालिए और जोर डालिए और जोर डालिए। अगर फिर भी नहीं याद आ रहा तो इस लेक्चर को छोड़ दीजिए, पहले वाला लेक्चर पढ़िए, फिर आगे आइए। तो स्टार्ट करने के दो तरीके हैं। एक, स्टार्ट पे जाओ, ऑल प्रोग्राम पे जाओ, एमएस ऑफिस पे क्लिक करो और खुल जा सिम सिम हमारा एमएस एक्सेल। ये डिटेल्ड वे है खोलने का।
शॉर्टकट विंडो, विंडो की की होती है, मैंने आपको, अ, विन-, जब, अ, कीबोर्ड पढ़ाया था तब पढ़ाया, ऐसे विंडोज की की होती है। विंडो की और आर का बटन इकट्ठा दबाना है तो हमारे सामने एक ऐसा डब्बा आ जाएगा, उस डब्बे को बोलते हैं रन डायलॉग बॉक्स। वहां लिखिए एक्सेल डॉट ई एक्स ई, तो बस फौरन खुल जा सिम सिम, आपके सामने एक्सेल की शीट आ जाएगी। अगर आपने पुराना लेक्चर अच्छे से पढ़ा है, अभी वीडियो को रोकिए और नीचे कमेंट में लिखिए डॉट ई एक्स ई का क्या मतलब होता है, डॉट ई एक्स ई इसका क्या मतलब होता है। मैंने पहले लेक्चर में बताया है, अगर आपको याद है तो नीचे कमेंट लिखिए। प्यारे बच्चों, मैं आपको अभी बता सकता हूं डॉट ई एक्स ई का क्या मतलब होता है, मगर अगर मैं आपको बताऊंगा तो आपके दिमाग की रिकॉल करने की पावर खत्म हो जाएगी। ये फर्क होता है एक ट्रू टीचर में और सिर्फ रटी रटाई चीजों को सुनाने वाले बंदे में ये और टीचर में फर्क होता है। टीचर बच्चों के अंदर क्रिएटिविटी डालता है, लर्निंग का शौक डालता है, बल्कि आम इंसान बच्चों को अपने पीछे लगाता है और बोलता है हमारे पास आ जाइए, फीस जमा कीजिए और पढ़िए आगे। तो मैं ऐसा, हम ASPIRE ADDA की टीम ऐसा बिल्कुल नहीं कर रही है। हम चाहते हैं कि आप खुद लर्निंग करना सीख जाओ। चलो आगे चलते हैं, ज्ञान की बातें करते हैं, क्या क्या हमें पढ़ना है। तो हमने एम एस वर्ड में पढ़ा था, जो 2003 से पहली फाइल होती है उसका एक्सटेंशन क्या होता है। अगर एक्सटेंशन आपको याद नहीं तो मैं रिव-, मैं फिर से रिवाइज करवा देता हूं। देखो, चलो इसको हम लेमैन लैंग्वेज में मैं आपको बताता हूं एक्सटेंशन होता क्या है। देखो, मैं यहां पे नंबर लिख रहा हूं सेवन डबल जीरो सिक्स एट। आप मुझे बताओ ये कौन सी सिम का नंबर है? हाँ बताओ। वाह, वेरी गुड, आप सबके जहन में आ गया, अरे मास्टर जी ये तो जियो का नंबर है, है कि नहीं? अगर आपको याद हो माजी के पास्ट के वो दिन अठासी जीरो इकतीस, याद है ऐसे नंबर? तो बताइए कौन सी सिम का नंबर है? हाँ, आपके जहन में आ रहा मास्टर जी ये तो एयरसेल का नंबर है। अगर मैं यहां लिख रहा हूं नाइन फोर वन नाइन थ्री, कौन सा नंबर है? आपके जहन में आ रहा मास्टर जी ये तो बीएसएनएल का नंबर है। अब मुझे बताइए आपको कैसे पता चला ये बीएसएनएल का नंबर है, जियो का नंबर है, एयरटेल का नंबर है या एयरसेल का नंबर है? स्टार्टिंग वाले कोड देख के पता चल जाता है ना। इसी तरीके से कंप्यूटर को कैसे पता चलेगा ये एमएस वर्ड की फाइल है, एक्सेल की फाइल है, पीडीएफ है, पीपीटी है, इमेज है, आखिर ये बला क्या है? इसी चीज को बोलते हैं फाइल एक्सटेंशन। क्या बोलते हैं? File extension. देखिए अगर लिखा हो डॉट पीडीएफ, इसका मतलब ये पीडीएफ फाइल है। इसकी फुल फॉर्म मैं बताऊंगा, अभी हमने ग्रुप में एक पीडीएफ भी डाला था जिसमें ये सब कुछ लिखा हुआ था।
तो इसका मतलब आपको पता चल जाता है ये पीडीएफ फाइल है। मैंने लिखा डॉट डीओसी तो आपको पता चल गया ये डॉक्यूमेंट फाइल है। डीओसीएक्स लिखा, डीओसी है ये, डीओजी नहीं है, है ना, ये डीओजी नहीं है, ये डीओसीएक्स है। इसका मतलब ये वर्ड 2007 की फाइल है। उसी तरीके से अगर लिखा हो कहीं पे डॉट एक्स एल एस तो इसका मतलब होता है ये एक्सेल की फाइल है, मगर 2003 का जो वर्जन है उसकी फाइल है। और अगर लिखा हो कहीं पे डॉट एक्स एल एस और एक्स, इसका मतलब होता है ये भी एक्सेल की फाइल है, मगर ये 2007 और उससे अबो जो वर्जन है उसकी है। ये वर्जन क्या होते हैं ये मैंने आपको बताया है पहले लेक्चर में। अब अगर मैं आपने ऑफिस वाला लेक्चर अच्छे से पढ़ा है तो फौरन नीचे कमेंट कीजिए what does X stands for, ठीक है। In X L S X what does this X indicates, X का क्या मतलब होता है फौरन नीचे बताइए। और मैक्रो मैंने आपको बताया था, मैक्रो क्या होता है एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूं। कोई ऐसा डब्बा जो हमने बना दिया जिसमें कोई रिकॉर्ड डाल दिया, हमें बाद में भी इसकी जरूरत पड़ेगी तो उसको बार-बार बनाने की जरूरत नहीं होती, इसको हम सेव कर देते हैं। एक ऑप्शन आता है मैक्रो, और फिर बाद में जहां जरूरत होता है तो उसको पेस्ट कर देते हैं। सिंपल, बार-बार बनाने की जरूरत नहीं होती है, टाइम सेव होता है इससे। इतनी बातें पता चली आपको। अब चलते हैं और आगे ज्ञान की बातें करते हैं। एक्सेल के कंपोनेंट क्या होते हैं, इससे आगे जो है ना ये जरा मुश्किल है, चीजें याद करने की आपको जरूरत पड़ेगी। देखिए ये है एक्सेल की शीट, एमएस वर्ड में भी इसी तरह हमने आपको बताया था, एक्सेल में भी बता रहे हैं। देखो इस पूरे एरिया को बोलते हैं, ये वर्कशीट है। देखो ये लिखा है ना वर्कशीट, मैंने अभी आपको बताया था ऊपर, ये जहां पे डब्बे डब्बे ऐसे बने हैं इसको बोलते हैं वर्कशीट। क्या बोलते हैं? वर्कशीट। ऑफिस 2007 से पहले तीन वर्कशीट हुआ करती थी और ऑफिस 2019 के बाद एक वर्कशीट है, एडवांस है, ये ज्यादा सेल्स होते हैं इसमें। अब देखिए ये जो यहां पे एरिया है ना, ये जहां पे मैं लाइन लगा रहा हूं इसको बोलते हैं फाइल नेम। यहां पे फाइल का नेम होता है, क्या फाइल बना रहे हैं हम। यहां पे क्विक एक्सेस टूल बार होता है, ओपन, क्लोज, कॉपी, वो सब। इसको बोलते हैं टाइटल बार। ये बार ये वो दूसरा वाला नहीं है जो कनाल रोड पे है, बी ए आर वाला, वो वाला नहीं है, ये दूसरा है, टाइटल बार है, ठीक है। अब आपकी भावनाओं को मैं जगाना नहीं चाहता हूं, वो वाला बार नहीं है जो अभी खुल गया है, चलो कोई बात नहीं है, ये दूसरा टाइटल बार है, टाइटल के ऊपर लिखते हैं। चलिए बहुत अच्छे बच्चे। आगे रिबन, इस एरिए को बोलते हैं रिबन। रिबन में ये ये चीजें होती हैं, जो अभी हम पढ़ेंगे ये क्या क्या होता है। अच्छा, यहां पे होता है एक फार्मूला बार। ये JKSSB में बहुत बार पूछा गया है कि एक्सेल में जब भी कोई फार्मूला बनता है तो शुरू में क्या लिखा जाता है, तो शुरू में इक्वल टू साइन होता है। जैसे हमें किसी को ऐड करना है तो सम लिखते हैं, यहां लिखते हैं ए और बी। ऐसा होता है एक्सेल का फार्मूला। शुरू किससे होता है? हमेशा इक्वल टू साइन से।
चलें अब ज्ञान की बातें करते। अभी जो बातें हमने ये यहाँ पे मैंने आपको दिखाया है, अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे क्या क्या होता है कंपोनेंट। देखिए ये कंपोनेंट बनाने की जरूरत नहीं है, ASPIRE ADDA ने बेहतरीन कंप्यूटर की किताब डिजाइन की है जो हम आपको बहुत जल्द देने वाले हैं। पूरी की पूरी पीडीएफ किताब देंगे, प्रिंट निकाल के उससे पढ़िएगा, मगर पहले खुद के नोट्स बनाने बहुत जरूरी होते हैं। आपको कैसे किसी दूसरे के नोट से समझ आएगा, इसलिए मैं चाहता हूं पहले खुद के नोट बनाओ, फिर हम आपको किताब देंगे। एक बार मैं आपको फिर से बता दूं, अगर किताबें खरीदने से बंदे की डिग्री, बंदा, बंदे की जॉब लग जाए तो आज कनाल रोड में जितनी भी किताबों वाले हैं सारे के सारे आईएएस ऑफिसर होते हैं। आ, ये जम्मू में जितनी भी किताबें हैं, पक्का डंगा में जितनी भी किताबों वाले हैं, सारे आईएएस ऑफिसर होते हैं। किताबें खरीदने से कुछ नहीं होता, उनको समझाने वाला गुरु गाइड होना चाहिए जो बताए नोट्स कैसे बनाने हैं, खुद के नोट्स। तो देखिए ऑफिस बटन सबसे पहले ऊपर होता है। मैं आपको बता देता हूं एक बार ऑफिस बटन होता कहां पे है। ये जहां पे लिखा है यहां पे फाइल होता है। देखो ये ब्लैक कलर का जो दिख रहा है आपको, ये ब्लैक कलर का निशान, ये फाइल भी बोलते हैं इसको और इसको ऑफिस बटन भी बोलते हैं। आते हैं यहां पे देखो, फाइल भी बोलते हैं, ऑफिस बटन भी बोलते हैं। एग्जाम में आता है कि ऑफिस बटन के अंदर या फाइल के अंदर क्या ऑप्शन होते हैं। पहले नंबर पे होता है न्यू, यानी कि नई फाइल बनानी है, या होता है ओपन, कोई पुरानी ओपन करनी है, या होता है सेव, सेव का मतलब होता है उसमें चेंजेस करके, सेव एज का मतलब होता है उसको रीनेम करके सेव करना दूसरी लोकेशन पे, या प्रिंट या शेयर, ये वाले ऑप्शन होते हैं ऑफिस बटन के अंदर। अब मैं आपको बताऊंगा नोट्स आपको कैसे बनाने हैं। ऊपर हेडिंग लिखनी है कंपोनेंट ऑफ एक्सेल, नीचे पॉइंट नंबर वन और वन पॉइंट पर लिखना है ऑफिस बटन या फाइल, और फिर नीचे लिखना है ए, क्या होता है उसके अंदर, उसके अंदर होता है न्यू, बी दूसरे नंबर पे क्या होता है ओपन, और वर्टिकल नीचे सी क्या होता है सेव, ऐसे वर्टिकल। अगर आपको याद हो तो छोटी क्लासों में अगर आपके टीचर एफिशिएंट हुए होंगे तो उन्होंने आपको जब ऐसे याद करना सिखाया था तो पॉइंटों में ऐसे याद, point number one, point number two, point number three, ऐसे वर्टिकल चीजें ज्यादा जल्दी याद रहती हैं, इसलिए मैं आपको बोलता हूं वर्टिकली नोट्स बनाइए, ठीक है। दूसरे नंबर पे क्विक एक्सेस बार, पेपर में आता है which of the following is not a part of quick access bar या is a part of quick access bar. सबसे पहले इसमें सेव, अनडू, अनडू का मतलब होता है जो भी कर दिया उसको हटाना है, एमएस ऑफिस के शॉर्टकट में मैंने पढ़ाया आपको। रीडू, दोबारा उसको करो, और ढेर सारे बाकी ऑप्शन होते हैं। कस्टमाइज, कस्टमाइज का मतलब होता है अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। टाइटल बार में क्या होता है, एक्सेल की फाइल का नाम होता है। मैं आपको बता देता हूं टाइटल बार कहां है, ये देखिए ये इसको बोलते हैं टाइटल बार। ये यहाँ पे आगे एक्सेल की फाइल का नेम होता है, क्या हमने नाम रखा है, A B C dot X L S ऐसे करके। टाइटल बार के बाद देखिए आगे है रिबन। रिबन में क्या क्या होता है। अच्छा, अब इसको अपने नोट में कैसे लिखना है, देखो पेपर में आएगा which of the following is not a part of ribbon. सबसे पहले लिखो रिबन, और रिबन के नीचे ऐसे लिखो पहले नंबर पे, रिबन के अंदर होता है होम, रिबन के अंदर होता है ये देखो insert, page layout, formula, data, review या व्यू। ये सारे किसके अंडर आते हैं, रिबन के अंदर आते हैं। ठीक है, बार बार इसको एक दो बार रिवाइज कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। अब होम के अंदर क्या आता है, देखो होम बटन के अंदर आता है, हमें जो लिख रहे हैं उसका साइज कम या ज्यादा कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं। फॉर्मेट का मतलब कैसा हम
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।